हेलो फ्रेंड्स, क्या आप भी स्ट्रगल कर रहे हैं अपनी लाइफ को बैलेंस करने के लिए? आज मैं आपको पाँच ऐसे life hacking mantras बताने वाली हूँ जिनको फॉलो करके आप अपनी लाइफ में बैलेंसिंग और Harmony ला सकते हैं। पहला पॉइंट है सेटिंग priorities. जब आप अपनी priorities सेट कर लेते हैं तो आप अपना सारा फोकस और सारी एनर्जी उन गोल्स की तरफ लगाते हैं जो आपकी ज़िंदगी में मैटर करती हैं। नंबर टू है एस्टेब्लिशिंग boundaries. Boundaries establish करने से आप अपनी वेलबींग को सेफगार्ड करेंगे और आप अपने सारे डिस्ट्रैक्शन से दूर रह सकेंगे। नंबर थ्री है self care. अपनी केयर करना बहुत ज़रूरी है। हम दूसरों की केयर करने करने में इतना बिजी हो जाते हैं कि अपनी केयर नहीं कर पाते हैं। इसलिए डेली आपने टाइम निकालना है कि आप अपनी केयर करें, अपने इंटरेस्ट पे, अपनी हॉबीज़ पे वर्कआउट करें और अपने लिए एक बेहतर ज़िंदगी बना सकें। नंबर फोर है Seek support. आप अपने आपको ऐसे लोगों के बीच में सराउंड कीजिए जो आपकी वेलबींग की केयर करते हैं, आपकी फैमिली, आपके रिलेटिव्स, आपके फ्रेंड्स, जो आपको आपकी नीड के समय आपको सपोर्ट करें और आपको गाइडेंस देने के लिए हमेशा तैयार रहें। आपने अपने आप को ऐसे लोगों के बीच में रखना है। और the fifth one is flexibility. You have to embrace flexibility. Flexibility बहुत इंपॉर्टेंट है because हम हर एक चीज़ को इस तरीके से करते हैं जैसे अगर ये काम सारे पूरे ना हुए दिन में तो हमको ऐसा लगता है कि हमने कुछ भी अकम्प्लिश नहीं किया। आपने एम्ब्रेस करना है सारे सेटबैक्स को, क्योंकि हर एक चीज़ पॉजिटिव नहीं होती है। ज़िंदगी में डेली बेसिस पर बहुत सारी नेगेटिव चीज़ें हमारे साथ होती हैं, तो आपने उन सारी नेगेटिविटीज़ को भी पॉजिटिवली एम्ब्रेस करना है और अपने आप को वापस री एनर्जाइज करके वापस हर एक दिन अपने आप को तैयार करना है ताकि आप अपनी ज़िंदगी में Harmony ला सकें। So these are my five points. Follow कीजिए और अगर आपको पसंद आए हैं मेरे पॉइंट्स तो आप अपने दोस्तों के साथ भी इनको share कीजिए। Thank you.